दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर दुर्गा शंकर शुक्ला, मैं हेल्थी इंडिया चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों जानते हैं लिम्फ नोड के स्ट्रक्चर के बारे में। लिम्फ नोड होता क्या है, कैसे उसका स्ट्रक्चर था। तो लिम्फ नोड जो होता है दोस्तों बीन शेप होता है, इसकी एक सरफेस कॉन्वेक्स होती है, दूसरी सरफेस कॉनकेव होती है। जो कॉन कॉन के कॉन्वेक्स सरफेस होती है तो ये उसको एफरेंट लिम्फेटिक्स वहाँ से आता है जो उसके अंदर था, और जो कॉनकेव सरफेस होती है वहाँ पे तीन स्ट्रक्चर होते हैं, वेन्स होती है, आर्टरी होती है और इफरेंट लिम्फेटिक्स आता है। लिम्फ एफरेंट लिम्फेटिक्स से प्रवेश करता है लिम्फ नोड में और इफरेंट के थ्रू निकलता है। जहाँ आर्टरी, वेन और इफरेंट लिम्फेटिक्स होता है उसको हिलम कहते हैं। आइए दोस्तों आगे देखते हैं। ये जो मतलब इसके अंदर जो लिम्फ भरा होता है, इसके अंदर दो सरफेस होते हैं। बाहर के एरिया कहते हैं कॉर्टेक्स, अंदर के एरिया कहते हैं मेडुला कहते हैं। और ट्रेबिकुलर द्वारा ये जो अंदर का कैप्सूल होता है बटा होता है। ये इसमें देख लेते हैं। आइए इसमें दिखाया ट्रेबिकुलर दिखाया गया, कैप्सूल दिखाया गया है, ठीक। जो जो कॉर्टेक्स होता है दो भाग में डिवाइड होता है, आउटर कॉर्टेक्स और इनर कॉर्टेक्स। इनर कॉर्टेक्स को पैराकॉर्टेक्स भी कहते हैं। अब ये देख लीजिए इसमें दोस्तों जो लिम्फेटिक में ढेर सारे साइनस होते हैं। देखिए इसमें दिखाया गया है सब कैप्सुलर साइनस होता है जो कॉर्टेक्स के किनारे किनारे होता है, उसको सब कैप्सुलर साइनस कहते हैं। जो मेडुलरी के पास होता है बीच में मेडुलरी साइनस कहते हैं। अब दोस्तों और जो ट्रेबिकुलर के पास होता है उसे ट्रेबिकुलर साइनस या कॉर्टिकल साइनस कहते हैं। ये देखिए लिम्फ होता है एफरेंट लिम्फेटिक से होता हुआ होता है, मेडुला से आता है, मेडुला से होते एफरेंट लिम्फेटिक से होते बाहर निकल जाता है हिलम के थ्रू के। ये ड्रेनेज दिखाया गया है लिम्फ का कैसे कैसे आता है। ये साइनस के थ्रू होता है, लिम्फ में साइनस होते हैं, लिम्फेटिक चैनल्स को लिम्फ साइनस कहते हैं। तो लिम्फ साइनस कैसे कहते हैं, मेडुलरी साइनस हो गया, सब कैप्सुलर साइनस हो गया, ट्रेबिकुलर साइनस या कॉर्टिकल साइनस हो गए। ये लिम्फेटिक का लिम्फ के थ्रू ड्रेनेज होता है। आइए इसमें देखते हैं कॉर्टेक्स में कितनी सेल, कौन कौन सी सेल पाई जाती हैं। एक बी लिम्फोसाइट होता है, उसके ऊपर कई उभार होते हैं, इसे लिम्फेटिक फॉलिकल्स कहते हैं। रेटिकुलर सेल्स होती हैं और मैक्रोफेजेस होती हैं और फॉलिकुलर डेंड्राइट सेल होती हैं।
आइए दोस्तों और देखते हैं कि मेडुलरा में, मेडुलरी में टी सेल होता है, टी लिम्फोसाइट होता है। जब थाइमस डेवलप होती है, मेडुलरी डेवलप होती है, तो तभी, तभी टी लिम्फोसाइट पाए जाते हैं। और मेडुला मेडुलरी उसमें मेडुलरी कॉर्टेक्स में मैक्रोफेजेस और डेंड्राइट सेल भी पाए जाते हैं। आइए दोस्तों, मेडुला में प्लाज्मा सेल्स भी होती हैं जो लिम्फोसाइट का निर्माण करती हैं।
तो जानते हैं लिम्फ नोड की डिफिनीशन क्या होती है, लिम्फ नोड का फंक्शन क्या होता है। लिम्फ नोड क्या होता है? तो स्मॉल कैप्सुलेटेड लिम्फॉइड टिश्यू होता है। इसमें देखिए ये डिफिनीशन क्या है इसकी, a small bean shaped structure that is a part of the body's immune system. Lymph gland filter substance that travel through the lymphatic fluid. They contain lymphocyte white blood cell that help the body fight infection disease also called lymph node. दोस्तों लिम्फ नोड में बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं जिसमें एक तो जो लिम्फेटिक का ड्रेनेज होता है, इसके अंदर लिम्फ वेसल्स के तरीके लिम्फ साइनस पाए जाते हैं। लिम्फ साइनस होते हैं जिसमें लिम्फ का ड्रेनेज होता है। लिम्फ जो होता है एफरेंट लिम्फेटिक चैनल से होते हुए एफरेंट लिम्फेटिक चैनल के थ्रू फिर बाहर निकल जाता है। ऐसे तो लिम्फ और लिम्फ नोड में बहुत सारे सेल्स पाए जाते हैं। बी लिम्फोसाइट होता है, टी लिम्फोसाइट होता है, प्लाज्मा सेल्स होती हैं, रेटिकुलोसाइट्स होती हैं, डेंड्राइट सेल्स होती हैं। ये सारी सेल्स पाई जाती हैं जो इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का काम कैसे करती हैं और बाहर के से पॉइजन को ख़त्म करने का काम करती हैं। आइए दोस्तों, ये उसका स्ट्रक्चर है, ये दिखाया गया है, स्ट्रक्चर है ये। अब आते हैं इसका स्ट्रक्चर ऑफ लिम्फ नोड में क्या कहता है। ये लिम्फ नोड और lymph gland is a kidney shaped organ of lymphatic system and adapting immune system. A large number of lymph node are linked throughout the body of lymphatic vessel. They are major site of lymphocyte include B or T lymphocyte. Lymph node are important for the proper functioning of immune system, acting as filter for foreign particles including cancer cell. The size of lymph node is a few millimeter to about 1 to 2 centimeter long. जो लिम्फ नोड होता है 1 टू 2 सेंटीमीटर लॉन्ग। बाकी और सारे का मैंने आपको बता ही दिए हैं। फंक्शन क्या क्या होता है। They filter out solid particles include bacteria. They produce lymphocyte. Production of protein like globulin. Foreign substance are trapped by reticular fibers. Reticulocyte जो सेल्स होती हैं लिम्फ नोड में उसके थ्रू बनता है। The macrophages destroy foreign substance by phagocytosis. They act mechanical filter to accept entrance of poisonous substance. ये आपको मैं बता चुका हूँ फंक्शन के बारे में। ये कंपोनेंट होते हैं लिम्फ के। कंपोनेंट आता है लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है, लिम्फ होता है, थाइमस ग्लैंड होती है, लिम्फ नोड्स होते हैं, स्प्लीन होते हैं, सिस्टर्ना काइली होता है। ये सब होते हैं, मतलब इसके लिम्फेटिक से पार्ट्स ही होते हैं।
स्ट्रक्चर एंड फंक्शन क्या क्या होते हैं, फंक्शन मैंने आपको बता दिया है, बाकी आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको समझ सकते हैं। कैसे फ्लो होता है उसको भी मैंने बता दिया है। और दूसरा कंपोनेंट क्या होता है लिम्फेटिक सिस्टम के, होता है सिस्टर्ना काइली होता है, थोरैकिक डक्ट होता है, राइट लिम्फेटिक डक्ट होता है। ये सब lymphatic component of lymphatic system two के पार्ट होते हैं। दोस्तों लिम्फ का lymph node, lymph, lymph node के अंदर लिम्फ बहता है। लिम्फ नोड का काम है हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना, हमारे शरीर की सुरक्षा और सेफ्टी करना, बाहर के जो पॉइजन से हमारे शरीर में प्रवेश करें उनसे रक्षा करना।
लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन कैसे करते हैं? सबसे पहले एक्सिलरी लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन कैसे करते हैं? एक्सिलरी लिम्फ नोड दिखाया गया, इसका एग्जामिनेशन कैसे करते हैं? पहले क्या होता है कि आ, आप मरीज के बाएं हाथ को अपने बाएं हाथ पे रख लेंगे। सबसे पहले एंटीरियर लिम्फ नोड को अपने राइट हैंड से उसके क्या होता है पेक्टोरलिस मेजर के साइड से देखेंगे और सॉफ्ट हाथ से उसको करेंगे, हार्ड से नहीं सॉफ्ट हाथ से करते जाएंगे और उसको बिल्कुल रोटेटरी मोशन में। तो एंटीरियर एक्सिलरी लिम्फ नोड का कर लेते हैं, फिर सेंट्रल लिम्फ नोड का करते हैं जिसको एपिकल नोड कहते हैं, डीप होता है ऐसे करके। फिर कहते हैं लेटरली क्या करते हैं, आप क्या करते हैं लेटरली करने के लिए आप मरीज के मरी, मरीज को हैंड को आप दूसरे हाथ से पकड़ कर फिर आप लेफ्ट हैंड राइट हैंड से पकड़ के लेफ्ट हैंड से lateral lymph node axillary lymph node का एग्जामिनेशन कर लेंगे। अब पोस्टीरियर लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन करने के लिए आप पीछे से जाना पड़ेगा और ट्रेपीजियस के साइड से राइट हैंड से उसको, उसका एग्जामिनेशन कर लेंगे। आइए दोस्तों आगे देखते हैं अब इसका नेक, हेड और नेक का, का, का कौन कौन से लिम्फ नोड होते हैं। इसमें होता है सबमेंटल लिम्फ नोड होता है। इसमें जब हेड और नेक का लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन करते तो पेशेंट के पीछे खड़े होकर सॉफ्ट हाथ से फिंगर के पैड से करते हैं। सॉफ्ट पहले सबमेंटल करेंगे, फिर उसका सबमेंडिबुलर, फिर deep anterior cervicals, supraclavicular, lateral jugular, occipital और पैरोटिड, ये सब लिम्फ नोड का फिर एग्जामिनेशन करते हुए आते हैं। अब दोस्तों देखते हैं ये एक्सिलरी ये इंगुइनल लिम्फ नोड का फिर एग्जामिनेशन सॉफ्ट हाथ से बिल्कुल रोटरी मोशन में कर लेते हैं। ये सारे लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन कर ले। लिम्फ नोड तभी स्वेल करते हैं जब कोई इन्फेक्शन होता है या इन्फ्लेमेशन होता है, तभी लिम्फ नोड पल्पेट होते हैं, तभी दिखाई देते हैं, नहीं तो ये नॉर्मल कंडीशन में नहीं दिखाई देते हैं। ये देखिए lump in groin region cause by swollen lymph node. ये देखिए लम्प है जो कि ये लिम्फ नोड के स्वोलन होने, होने से है।
ये देखिए स्ट्रक्चर दिखाया, लिम्फ नोड कहाँ कहाँ पाए जाते हैं शरीर के अंदर में, उसका स्ट्रक्चर दिखाया गया है। चलिए दोस्तों आइए, अगर आपको लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन समझ में आया हो तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।